नमस्कार बच्चों, आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी की और बात करेंगे हिंदी के रचनात्मक लेखन के दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, दो इंपॉर्टेंट बिंदुओं की। वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स या बिंदु है अनुच्छेद लेखन और निबंध लेखन, जो कि एक दूसरे से मिलते जुलते भी हैं लेकिन एक दूसरे से थोड़ी से अलग भी होते हैं। तो सबसे पहले इस कंसेप्ट को हम क्लियर करेंगे कि अनुच्छेद क्या होता है और निबंध क्या होता है, दोनों में डिफरेंस क्या होता है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स इनको लेकर के कंफ्यूज रहते हैं कि अनुच्छेद कैसे अलग होता है निबंध से। जब निबंध लिखना होता है अनुच्छेद लिख करके आ जाते हैं और जब अनुच्छेद लिखना होता है तो निबंध लिख करके आ जाते हैं। तो वो चीज़ें हम यहाँ पर समझेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे कि अनुच्छेद और निबंध के कौन से टॉपिक्स है जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, आपके एनुअल एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, यानी कि वो टॉपिक्स जो आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। तो आपके बोर्ड एग्जाम की बात करें तो दो टाइप के टॉपिक्स आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक तो वो टॉपिक जिनको हम एवरग्रीन टॉपिक कह सकते हैं, सदाबहार टॉपिक्स कह सकते हैं, यानी कि कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम में आपको हर बार दिखाई देंगे। जैसे लास्ट टेन ईयर्स के अगर बोर्ड क्वेश्चन पेपर को आप उठा करके देखोगे तो कुछ टॉपिक्स है जो आपको कॉमन मिलेंगे, जैसे बेरोजगारी की समस्या हो गया, जैसे प्रदूषण की समस्या हो गया, ऐसी महंगाई की समस्या हो गया, जनसंख्या वृद्धि की समस्या हो गया। ओके, इस टाइप के टॉपिक है जो कॉमन रहेंगे, तो उनको हम कह सकते हैं कि एवरग्रीन टॉपिक है, क्योंकि ये इस प्रकार के मुद्दे हैं, समस्याएं हैं, चुनौतियां हैं, इश्यूज हैं जो मुझसे जुड़ा है, आपसे जुड़ा है, हम सबसे जुड़ा है, पूरे देश से जुड़ा है, और ये समस्याएं हमेशा से रही है, इसलिए ये टॉपिक रिपीट होते रहते हैं। दूसरे टाइप के टॉपिक आपको एग्जाम में मिलेंगे, वो टॉपिक जो करंट के इश्यूज होते हैं, यानी कि उस वक्त वो टॉपिक जो न्यूज़ में चल रहे होते हैं। जैसे अब की बात करें, इस बार के बोर्ड एग्जाम की बात करें तो Covid nineteen, corona virus, corona virus से बचाव कैसे किया जा सकता है, कोरोना वायरस और विद्यार्थी जीवन, कोरोना वायरस और अर्थव्यवस्था, ऑनलाइन स्टडी, इस बार के टॉपिक की बात करें तो उसमें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। ऐसे इंटरनेट रेवोल्यूशन, इंटरनेट क्रांति की बात करें तो वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट करंट का टॉपिक है। तो दो टाइप के टॉपिक है जिनके ऊपर हमें फोकस करना होता है। अब ये टॉपिक थोड़ा सा अगर हमें पहले पता चल जाए, वैसे तो ये आपके रचनात्मक लेखन में आते हैं, क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स में आते हैं, यानी कि आपको उस वक्त ऑन the spot लिखना होता है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा अगर हमारा माइंड सेट पहले से हो कि इस टाइप के टॉपिक आ सकते हैं, तो हम पहले से माइंड में एक आइडिया लेकर के चलते हैं कि हाँ अगर ये टॉपिक आएगा तो हम ऐसे ऐसे लिखने वाले हैं, ये ये चीज़ें इसमें इंक्लूड करेंगे, इस टाइप से हम इसको प्रेजेंट करने वाले हैं। तो हमारा चार या पाँच मिनट बच जाते हैं, क्योंकि हम वहाँ पर सोचने के लिए, अदरवाइज़ तो हम माइंड मेकअप करेंगे, सोचेंगे, और उस वक्त थोड़ा सा माइंड कई बार ब्लॉक भी हो जाता है अगर लास्ट के कुछ ही मिनट हमारे पास हो। तो हमारे पास अगर पहले से कुछ चीज़ें क्लियर हो तो ईजी हो जाएगा स्कोर करना। ओके, तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि अनुच्छेद और निबंध में डिफरेंस क्या होता है, उसके बाद हम बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की। अनुच्छेद और निबंध वैसे तो सेम ही होते हैं, यानी अनुच्छेद के टॉपिक और निबंध के टॉपिक की बात करें तो सेम ही होंगे। जैसे आप प्रदूषण के ऊपर अनुच्छेद भी लिख सकते हो, प्रदूषण के ऊपर आप निबंध भी लिख सकते हो। डिफरेंस कहाँ आता है? डिफरेंस ये होता है कि निबंध में हम उस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करते हैं, जैसे उसकी भूमिका बनाएंगे, उसके बाद उसके कारण बताएंगे, उसके प्रभाव बताएंगे, सुझाव देंगे, निष्कर्ष निकालेंगे, बहुत डिटेल में जाएंगे हम।
जबकि अनुच्छेद की बात करें तो अनुच्छेद हमें 80 टू 120 वर्ड्स के बीच में लिखना होता है, यानी उसमें हम कम वर्ड्स का यूज़ करते हैं, लाइंस को रिपीट नहीं करते हैं और हम कम से कम जो वर्ड्स, जितने हमें वर्ड्स मिले उसमें हम पूरी डिटेल देने की कोशिश करते हैं। इसमें हम भूमिका अलग से नहीं बनाते, निष्कर्ष अलग से नहीं बनाते, हम हर एक पॉइंट को अलग अलग से नहीं मेंशन करते, बल्कि हम कोशिश करते हैं कि एक या दो स्टंजा बने। ओके, यानी कि बेसिक डिफरेंस क्या है? बेसिक डिफरेंस ये है कि अनुच्छेद में हम डिस्कस तो करेंगे, एक ही साइड को डिस्कस करेंगे, लेकिन इतना डीपली नहीं डिस्कस करने वाले। जबकि निबंध भी हम डीपली डिस्कस कर सकते हैं, क्योंकि निबंध है वो 200 वर्ड्स में हो सकता है, 3 में हो सकता है, 400 में हो सकता है, 500, 600 में हो सकता है, तो उसका वर्ड लिमिट ज़्यादा होती है, तो इसलिए हम डिटेल में चले जाते हैं। ओके, क्लियर समझ में आ गया ना कि अनुच्छेद लिख रहे हैं तो हमें ये नहीं कि 2-3 पेज तक चले जाएंगे भाई मेरे पास टाइम था, ऐसा नहीं करना। हमें जितने वर्ड्स दिए गए उससे 10 वर्ड्स ऊपर जा सकते हो, 10 वर्ड्स नीचे रह सकते हो। क्लियर। अब हम बात करते हैं Most Important अनुच्छेद या निबंध के टॉपिक्स की जो इस पर के आपके बोर्ड एग्जाम में, आपके एनुअल एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो टॉपिक रहेगा, सबसे पहले हम एवरग्रीन टॉपिक्स की बात करेंगे जो हर बार आपके बोर्ड एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। तो उसमें सबसे पहला टॉपिक है जो एवरग्रीन भी है और करंट का भी है, वो है भारत में बेरोजगारी की समस्या। ये टॉपिक हर बार आपके एग्जाम में लगभग रिपीट हो जाता है। इस बार की बात करें तो कोविड नाइन्टीन के बाद बेरोजगारी की समस्या कुछ ज़्यादा ही बढ़ गई है। दिल्ली एनसीआर के आसपास का आप देखिए या कहीं से भी देखिए कि लोग हैं जिनकी नौकरियां छूट गई है, लोग हैं जो वापस अपने गांवों को लौट गए हैं, उनके काम धंधे चौपट हो चुके हैं। तो बेरोजगारी की समस्या करंट का इश्यू है, तो इस टाइप का टॉपिक आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। दूसरा है प्रदूषण कारण और निवारण। ये भी एक ऐसा टॉपिक है जो जैसे शहरों के साथ हमेशा से जुड़ा हुआ है। जैसे आ, बात करें अक्टूबर नवंबर आता है, उस वक्त जब हवाएं रुक जाती हैं, मौसम में बदलाव आता है, प्रदूषण का लेवल थोड़ा और ज़्यादा बढ़ जाता है, तो उस वक्त बहुत ज़्यादा चर्चा में रहता है। तो ये टॉपिक भी हर बार नहीं तो लगभग हर दूसरी बार ये रिपीट होता रहता है। तो इसके बारे में थोड़ा सा आप आइडिया लेकर के चलोगे कि क्या लिखने वाले हो, किस तरीके से लिखने वाले हो, वर्ड्स मैटर करेंगे कि किस टाइप के इफेक्टिव वर्ड आप यूज़ करने वाले हो। तीसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है महंगाई की समस्या। भाई महंगाई जिस लेवल पे अब है वो एक हाईएस्ट लेवल है, यानी कि उससे पहले इस लेवल पे नहीं गई है। तो ये भी एक करंट का टॉपिक भी है और हर बार भी रिपीट होता रहता है। तो इसको लेकर के भी अपना माइंड थोड़ा सा सेट कर लोगे कि आप क्या कुछ लिखने वाले हो। उसके बाद फोर्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक में रहेगा वो है जनसंख्या वृद्धि, समस्या और समाधान। हमारे देश में जितनी भी समस्याएं हैं, चाहे वो प्रदूषण की समस्या है, पर्यावरण प्रदूषण की समस्या है, चाहे वो शहरीकरण की समस्या है, चाहे वो जनसंख्या से रिलेटेड और कोई समस्या है, वो सारी की सारी जनसंख्या वृद्धि से जुड़ी है। तो ये क्या है समस्या और इसका समाधान क्या हो सकता है, इसके बारे में कुछ पॉइंट्स आपके पास होने चाहिए ताकि आप इसको लिख पाओ। उसके बाद फिफ्थ है राष्ट्रीय एकता। राष्ट्रीय एकता और भारतीय एकता में, भारतीय विविधता में एकता।
तो ये दोनों ही टॉपिक है जो राष्ट्रीय एकता से जुड़े हुए हैं, देश की एकता से जुड़े हैं। जैसे कि आप देख रहे हो कि कई बार इलेक्शन के टाइम में होता है, कई बार इस प्रकार से आपसी मनमुटाव हो जाता है, जिसके कारण राष्ट्रीय एकता को लेकर के कुछ चीज़ें हैं जो लगता है कि हाँ कहीं ना कहीं गड़बड़ चल रही है। तो ये टॉपिक उस समय के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। अब भी आप देख रहे हो कई बार इस प्रकार की न्यूज़ आती रहती है, तो जहाँ पर बहुत सारे समुदाय एक साथ मिलकर रहते हैं तो कई बार इस प्रकार की घटनाएं घटित हो जाती है। तो ये टॉपिक इस प्रकार के टॉपिक है जो लगभग आपके हर दूसरे तीसरे साल रिपीट होते रहते हैं। तो इनके बारे में भी आप थोड़े से पॉइंट्स अपने माइंड में रख करके चलोगे कि अगर इस टाइप के टॉपिक आते हैं तो आप कैसे लिखोगे। उसके बाद हम करंट के टॉपिक्स की बात करेंगे जो इस वक्त के लिए, इस ईयर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो वो है कोरोना काल और भारतीय अर्थव्यवस्था, कि कोरोना काल का देश की इकोनॉमी के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा है। पहले आप कोरोना को समझाओगे कि क्या है, इसका क्या प्रभाव पड़ा, उसके बाद बताओगे कि आर्थिक मोर्चे पर इसका क्या प्रभाव पड़ा। उसके बाद दूसरा कोरोना वायरस और बचाव, क्योंकि कोरोना एक महामारी जिसने पूरे विश्व को हिला करके रख दिया है, तो उसके बारे में तो ईजी रहेगा, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है। करंट के टॉपिक्स में से अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करें तो नंबर दो पे यही रहेगा। उसके बाद कोरोना संकट और शिक्षा, कोरोना संकट और विद्यार्थी, ये आपका नंबर वन का टॉपिक रहेगा इस बार के बोर्ड एग्जाम के लिए। इस टाइप का कहीं ना कहीं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कोरोना और आपकी एजुकेशन एग्जाम में रह सकती है। ओके, तो इसको लेकर के भी आप गूगल पे सर्च करोगे तो ईजिली आपको मिल जाएगा। तो थोड़ा सा आप देख करके जाओगे कि कैसे आप हंड्रेड टू हंड्रेड ट्वेंटी वर्ड्स में लिखने वाले हो। ऐसी आपकी ऑनलाइन पढ़ाई, उसके लाभ क्या है, उसकी हानि क्या है, तो इसके बारे में भी आपके एग्जाम में आ सकता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट करंट का टॉपिक बनता है। ऑनलाइन स्टडी की बात करें तो बहुत सारे एडवांटेज भी है, समय की बचत होती है, घर पे बैठ करके अपने अकॉर्डिंग हम उन क्लासेस को अटेंड कर पाते हैं। बाहर जाने से जो हमारे दोनों तरीके के नुकसान होते हैं, समय भी लगता है, दूसरा कि पैसे भी लगते हैं, तो उन दोनों चीज़ों की बचत होती है। लेकिन कुछ हानियाँ भी हम बहुत सारे स्टूडेंट्स को देखते हैं जो पटरी से उतर गए, कच्चे में उतर गए, स्टडी को नहीं कर पा रहे हैं, मोबाइल का मिसयूज़ करें, तो सारी चीज़ें हम यहाँ पर मेंशन करेंगे। उसके बाद विद्यार्थी तथा अनुशासन, विद्यार्थी जीवन मतलब अनुशासन, अनुशासन है तो आपके पास सफलता है, अदरवाइज़ आप पीछे छोड़ दी जाओगे, आप पीछे रह जाओगे। तो ये भी एक सदाबहार सा टॉपिक है जो लगभग सा रिपीट हो जाता है कि जब हम स्टूडेंट्स की बात करते हैं तो उसमें डिसिप्लिन सबसे पहले आता है। डिसिप्लिन है तो आपके पास सक्सेस है, डिसिप्लिन है तो आपके पास ग्रेड्स है, डिसिप्लिन है तो आप बहुत आगे जाने वाले हो। उसके बाद मोबाइल और विद्यार्थी या इंटरनेट क्रांति, यानी कि एक जैसा ही टॉपिक है मिलता जुलता है, तो ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है इस बार के लिए, तो इसको भी थोड़ा सा आप तैयार करोगे। उसके बाद युद्ध के परिणाम, जैसे कि आप देख रहे हो कि इस वक्त रशिया और यूक्रेन के बीच में युद्ध चल रहा है, तो ये टॉपिक भी कहीं ना कहीं हो सकता है कि एग्जामिनर के माइंड में रहे क्या ये टॉपिक है, इसके बारे में स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए कि वो कैसे लिखते हैं। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि युद्ध क्यों होते हैं, और उसके क्या परिणाम या प्रभाव हो सकते हैं। उसके बाद नारी शिक्षा एक ऐसा एवरग्रीन टॉपिक है कि नारी शिक्षा जो आधी दुनिया है, नारी शिक्षा देश के विकास के लिए, घर के विकास के लिए, समाज के विकास के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है, क्या इसके प्रभाव आ सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर मेंशन करोगे। फिफ्टींथ जो लास्ट टॉपिक रहेगा इस साल के बोर्ड के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से, वो है सोशल मीडिया, फ़ायदे या नुकसान। सोशल मीडिया हर स्टूडेंट के फोर सोशल मीडिया पे अकाउंट है। आप इंस्टाग्राम चलाते हो, आप मौज जैसी ऐप के ऊपर भी हो, आप फेसबुक के ऊपर भी हो, व्हाट्सएप पर भी हो, आप टेलीग्राम भी यूज़ कर रहे हो, तो उनके कितने फ़ायदे हैं और कितने नुकसान हैं, कौन से फ़ायदे हैं, कौन से नुकसान हैं, वो सारी चीज़ें आपको लिखनी होगी। तो उसके लिए भी आप अपना माइंड है थोड़ा सा बना करके जाओगे कि अगर ये टॉपिक आता है तो आप कैसे लिखने वाले हो। ओके, तो ये रहेंगे वो टॉपिक जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इस बार इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये एपिसोड, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा होगा। इसके साथ साथ आपके एग्जाम से रिलेटेड, चाहे वो अनुच्छेद लेखन हो, विज्ञापन लेखन हो, चाहे इस टाइप का संदेश लेखन हो, तो वो सारे वीडियो ऑलरेडी मैं पब्लिश कर चुका हूँ। अगर आपने उन वीडियोज़ को नहीं देखा तो आपको प्लेलिस्ट में जाना है। Class 10 hindi की एक अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, Hindi vyakaran की एक अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है जो कि सभी क्लासेस के लिए, तो वहाँ पे आप इन वीडियो को एक्सेस कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.